Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज की बनाएंगे हम kanhaji की dress, दशहरा स्पेशल ड्रेस बना रहे हैं। आप ये दशहरे पे बना सकते हैं। और ये देखिए बहुत ही हैवी ड्रेस है, ऐसी ड्रेस आपको मार्केट से काफ़ी कॉस्टली मिलेगी। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स देखिए, मैंने यहाँ पे बुकरम का ये सर्कल कट किया है। आपके पास पेस्टिंग ना हो तो आप बुकरम से भी बना सकते हैं। इसका देखिए डायमीटर यहाँ पे मैंने नौ इंच का लिया है। आप कहीं से भी नापेंगे तो इसका डायमीटर नौ इंच ही आएगा। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप पेस्टिंग से ही बनाएंगे, तो बुकरम से भी अच्छे से आप बना सकते हैं। सबसे पहले देखिए हमने यहाँ पे अस्तर का फैब्रिक लिया है और सबसे पहले हमें क्या करना है, चारों तरफ से इसे इस तरीके से स्टिच कर देना है। इसके बाद हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है, थोड़ा थोड़ा मार्जिन छोड़ना है। देखिए एक एक पैर की जितनी हमारी सिलाई होती है इतना मार्जिन छोड़ेंगे। इतना करने के बाद देखिए इस तरीके से हमें पहले हाफ फोल्ड करना है और एक बार और फोल्ड करना है। टोटल हम यहाँ पे सर्कल को दो बार फोल्ड करेंगे और एक छोटा सा कट लगा देंगे सर्कल की शेप में, जो हमारे कान्हा जी की जो कमर का हिस्सा आ जाएगा वो बन जाएगा। ये देखिए हमारा यहाँ पे सर्कल बन गया। अब इस सर्कल पे हमें क्या करना है, एक एक सिलाई लगा देनी है, सिर्फ एक सिलाई लगानी है हल्की सी किनारे किनारे से, जिससे कि हमारा कपड़ा और बुकरम दोनों आपस में अटैच हो जाए। क्योंकि आप पेस्टिंग यूज़ करते हैं तो पेस्टिंग तो चिपक जाती है कपड़े में, लेकिन इसमें हमें साथ के साथ फिनिशिंग करनी पड़ेगी, लेकिन बहुत अच्छे से बन जाएगी। इतना करने के बाद देखिए यहाँ पे मैंने ये चुंदरी वाला कपड़ा लिया है और इसके ऊपर इसको रख दिया है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, एक सिलाई हमें बुकरम के बिल्कुल बराबर बराबर से करके लगानी है, बुकरम पे हमें सिलाई नहीं लगानी है। इस तरीके से हम देखिए दोनों कपड़ों को रख के और इस पर स्टिच कर लेंगे और एक्स्ट्रा जो हमारा फैब्रिक है हल्का सा मार्जिन देते हुए कट कर लेंगे। और इसे आप एक जगह से कि, कि, किसी भी साइड से आप कट कर सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे कट कर दिया। इतना करने के बाद जो हमारा सर्कल में जो हमने दूसरा कपड़ा लगाया उसको भी हमें हल्का हल्का से यहाँ से कट कर देना। अच्छे से हम कपड़ा बाद में कट कर देंगे, थोड़ा थोड़ा हमें यहाँ पे बस कट कर देना है। अब देखिए इतना काम करने के बाद हमें क्या करना है, दोनों साइड से हमारा कपड़े की लेयर आ चुकी है और इसे हमें इस तरीके से पलट देना है। पलट करने के बाद हमें इसे अच्छे से सेट कर देना। थोड़ा सा देखिए जहाँ से सिलाई है वहाँ से हल्का हल्का हाथों से ही प्रेस से कर देना, जिससे कि हमारे कपड़े की ये इस तरीके से सेटिंग अच्छे से हो जाएगी। अब हमें ये जो हमारी ओपन साइड है वहाँ पे किनारी पे सिलाई लगानी, जिससे कि हमारा कपड़ा और बुकरम दोनों अटैच हो जाएंगी। कमर के हिस्से पे भी हमें इस तरीके से सिलाई लगानी है और ये जो हमारा किनारी आई है इस पे भी हम एक बार सिलाई लगाएंगे तो यहाँ पे अच्छे से कपड़ा यहाँ पे सेट हो जाएगा। तो ये देखिए हमारे यहाँ पे बहुत अच्छे से बेस बन गया है। तो अब देखिए आपने बुकरम से भी बहुत ही खूबसूरत सा बेस बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप पेस्टिंग का ही यूज़ कीजिए। और देखिए मैंने यहाँ पे अब नेट का फैब्रिक लिया है, वाइट कलर में है। ऐसे मैंने यहाँ पे दो पीस लिए हैं और मैं इसका मेज़रमेंट आपको बता देती हूँ। ये देखिए हम इसकी लंबाई ले रहे हैं बहुत ही हल्के हाथों से आपको इसका मेज़रमेंट लेना है क्योंकि नेट का कपड़ा काफ़ी सॉफ्ट होता है। तो ये देखिए छियालीस पॉइंट पाँच इंच हमारा इसकी लंबाई है और देखिए यहाँ पे इसकी चौड़ाई हमने पाँच इंच की ली है। टोटल हमने ये पाँच इंच का लिया है। इसको हम डबल फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद इसे अपनी ड्रेस में लगाएंगे तो हैवी ड्रेस बनेगी फ्रेंड्स इससे हमारी। आपको ऐसी ड्रेस बाज़ार से कम से कम हज़ार से बारह सौ रुपये की ये ड्रेस आप अगर परचेज़ करने जाएंगे तो आपको इस तरीके से बहुत महंगी मिलेगी। तो और लेकिन अगर आप खुद बनाते हैं तो आप ये बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम प्राइस में बना लेंगे। आप देखिए हमें नेट का फैब्रिक मैंने डबल करके इस तरीके से पहले एक बार स्टिच कर लिया है और यहाँ पे हमें पतली पतली सी इस तरीके से एक के ऊपर एक देखिए प्लीट्स लगानी है। बहुत ही आराम से लगाएंगे, ज़्यादा चौड़ी हमें प्लीट्स नहीं लगानी है। आधी आधी इंच की हमें कम से कम प्लीट्स एक के ऊपर एक चढ़ाते हुए लेकिन लेनी है, जिससे कि हमारा जो घेरा आएगा ना फ्रिल का बहुत ही खूबसूरत आएगा। इसी तरीके से हमें पूरी फ्रिल लगानी है बराबर बराबर। अगर आप फ्रिल लगाते हैं फ्रेंड्स, ड्रेस का जो लुक होता है बहुत ही खूबसूरत आता है। तो इसी तरीके से हमें पूरी पट्टी पे लगा लेना है। कपड़ा ख़त्म हो जाएगा ये नेट का तो हम दूसरा पीस भी इस पर जोड़ देंगे। इस पर सबसे पहले हमें वैसे ही सिलाई लगानी है, मैं आपको ऐसे ही बता रही हूँ। और इतना करने के बाद देखिए किनारे को फोल्ड करके यहीं से हम इसके ऊपर प्लीट लगा देंगे। और इस तरीके से अगर प्लीट लगाएंगे आप तो बिल्कुल भी आपको जोड़ लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। इसी तरीके से हम पूरी पट्टी को बना लेंगे फ्रील। अब देखिए हमने यहाँ पे फ्रील बना ली है। थोड़ा सा जो हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन आया हुआ है इसको हमें देखिए इस तरीके से कट कर देना है, क्योंकि कमर के हिस्से पे बहुत ज़्यादा आप जैसे मार्जिन रखेंगे तो फिर बहुत मोटा मोटा सा ही वहाँ पे हिस्सा हो जाता है जहाँ पे हम बांधते हैं कान्हा जी की डोरी वगैरह से जो बांधते हैं, तो इसलिए ज़्यादा हमें यहाँ मार्जिन नहीं रखना है। और ये देखिए हमें सर्कल है जो हमारी कमर का हिस्सा है वहाँ पे इस तरीके से हमें यहाँ पे लगा देना है और जो एक्स्ट्रा हमारी फ्रिल बचेगी उसे हम कट करके निकाल देंगे। तो चलिए हम कमर पे जो हमारा अस्तर का जो नेट का फैब्रिक है उसकी फ्रिल को हमें यहाँ पे इस तरीके से लगाना है। देखिए बहुत आराम आराम से लगाना है। पूरी कमर के हिस्से पे हमारी ये फ्रिल अच्छे से सेट हो जानी चाहिए। अब देखिए हमारा थोड़ा सा यहाँ पे ये बचा हुआ है फ्रिल का हिस्सा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, किनारे को इस तरीके से नेट के साथ हमें लॉक करना है, जिससे कि दोनों पीस आपस में ये अटैच हो जाएंगे और फिनिशिंग काफ़ी अच्छे से आ जाएगी। आप इस तरीके से कोई भी हैवी ड्रेस बनाएंगे तो आपको फिनिशिंग इसी तरीके से करनी है। अब यहाँ पे देखिए मैं जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है नेट का जो हमारा फ्रिल बची हुई है उसको मैं यहाँ पे कट करके निकाल देती हूँ। हमारा देखिए यहाँ पे इतना काम हो गया है। अब मैं देखिए इस तरीके की यहाँ पे लेस ले रही हूँ। लेस आप अपनी मर्ज़ी से और चौड़ी लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं, लेकिन उसे लगाते हुए थोड़ा सा ध्यान रखेंगे क्योंकि ज़्यादा थोड़ी सी स्ट्रेचेबल सी लेस होगी तो आपके सर्कल पे देखिए इस तरीके से लगाएंगे तो झोल नहीं आएगा। जो ज़्यादा हैवी लेस होगी तो उससे झोल आने का थोड़ा सा डर रहता है। ये थोड़ी सी लेस हमारी सॉफ्ट सी है तो मैंने यहाँ पे देखिए सर्कल पे इस तरीके से लेस को लगा दिया है।
इतना हमारा यहाँ पे काम हो गया है फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से देखिए हमारी फ्रील भी आ गई है और मैंने यहाँ पे लेस लगा दी है। और देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा ड्रेस का लुक भी आने लगा है। झोल देखिए बिल्कुल भी नहीं आया, आप हल्के हाथों से लगाइए, बिल्कुल भी झोल कभी भी ड्रेस में नहीं आएगा। तो देखिए हमने यहाँ पे इतना काम कर लिया है। अब हमें क्या करना है, गोटा पट्टी लेंगे या टिश्यू रिबन लेंगे, उससे हमें दोनों साइड इस तरीके से जो ड्रेस की किनारियाँ हैं इसको अब हम यहाँ पे लॉक कर देंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे नेट का फैब्रिक को भी अटैच कर दिया है। अब देखिए इस तरीके से हमें दोनों साइड को लॉक कर लेना है। ये साइड भी हम इसी तरीके से लॉक करेंगे, नीचे से थोड़ा सा फोल्ड करके अंदर मोड़ देंगे और ये वाली जो साइड है इसको भी हमें यहाँ पे लॉक करना है। तो देखिए हमने यहाँ पे लॉक कर लिया। अब ये मैंने और एक पट्टी लिया है ढाई इंच की फ्रेंड्स, ढाई इंच का और एक कपड़ा ही लेंगे तो आपका जो नेफा है ड्रेस का बहुत अच्छे से बनेगा। अब सबसे पहले क्या करेंगे, अगर ये कपड़ा थोड़ा सा सिल्की है या कुछ भी है तो आप इस तरीके से पहले किनारे को इस तरीके से लॉक कर लीजिए एक साइड से। यहाँ से क्या होगा, फिर आपको बाद में मोड़ने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो इसको हम इस तरीके से अब देखिए डबल करके फोल्ड कर लेंगे और एक एक पैर की सिलाई जो है बिल्कुल किनारे किनारे पे हल्की हल्की पट्टी को खींचते हुए थोड़ा सा और यहाँ पे सिलाई इस तरीके से लगानी है। अब ड्रेस को उल्टा करके हमें फ्रेंड्स नेफा बनाना है। पहले हम जो ड्रेस को उल्टा रखेंगे और इस तरीके से अब अगर आप और एक पट्टी लगाएंगे तो आपकी जो यकीन मानिए बहुत अच्छे से लग जाएगी। इस तरीके से पहले पट्टी को स्टिच कर लीजिए, उसके बाद इस तरीके से नेफा बनाने के लिए पट्टी को लगा दीजिए। तो हमारी देखिए कुछ इस तरीके से पट्टी लग के बिल्कुल रेडी हो गई है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमें यहाँ से कट कर देना है और ये देखिए हमारा कुछ इस तरीके से उठा उठा सा कपड़े का हिस्सा आ जाता है। इसका मतलब है हमारी पट्टी बहुत अच्छे से लग गई है नेफे की और हमारा नेफा बहुत अच्छा बनेगा। और बहुत ही ईजिली फ्रेंड्स, अगर पट्टी ठीक से लगती है तो ये पट्टी अपने आप ही इस तरीके से आराम से आ जाएगी, आपको खींचातानी बिल्कुल भी नहीं करनी पड़ेगी, ना सेट करना पड़ेगा, इस तरीके से आ जाएगा। अब देखिए हमें क्या करना है, एक किनारे को फोल्ड कर लेना जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक था, और डोरी इसके बीच में रखनी है। डोरी बीच में रखने के बाद बस हमें अब यहाँ पे जो हमारी और एक पट्टी थी उसके किनारे किनारे पे सिलाई लगा देनी है। एक बार देखिए हमने यहाँ पे पक्का कर लिया है, सिलाई लगाई, मशीन की सिलाई सिलाई को वापस ले गए और अब हमें यहाँ पे इस तरीके से डोरी को अंदर डालते हुए किनारे किनारे पे बिल्कुल फिनिशिंग से सिलाई लगा देनी है। बहुत ही आराम आराम से नेफा बनाइए, कोई जल्दबाजी नहीं करिएगा और बहुत ही अच्छे से आपकी जो नेफा बन के ड्रेस का आ जाएगा। तो देखिए हमारा ये ड्रेस का बेस अब बिल्कुल कंप्लीट हो गया, नेफा भी बन गया है हमारा। अब हम बना लेते हैं इसकी चोली। चोली बनाने के लिए चौदह इंच का मैंने यहाँ पे लंबा फैब्रिक लिया है और ये हमने पौने तीन इंच का लगभग चौड़ाई का कपड़ा लिया है। इसको हमें फिर उल्टा करके मोड़ लेना, सीधी साइड अंदर रखनी है और उल्टी साइड ऊपर रखनी है। अब हम यहाँ पे आधे आधे इंच की सिलाई लगा देंगे। सीधी सीधी देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे सिलाई लगा देनी है।
सिलाई लगाने के बाद हमें कोई भी पेचकस वगैरह की हेल्प से आप इसको, इस पट्टी को पलटना है हमें। आप इस तरीके से पलटेंगे बहुत ही आराम से ये पलट जाएगी। ये देखिए इस तरीके से हमें जल्दी जल्दी से इसे पलट लेना है। अब देखिए हमने यहाँ पे इस तरीके से पट्टी को पलटेंगे और फिर इसे सीधा करके एक सिलाई हम बिल्कुल किनारी किनारी पे पट्टी के लगा देंगे, जिससे कि हमारी पट्टी बिल्कुल यहाँ पे सेट हो जाएगी। इतना करने के बाद टिश्यू रिबन लेना है। टिश्यू रिबन लेके हमें बस चोली की जो पट्टी है इसको किनारे को लॉक करना है और इससे हमारी ड्रेस की जो चोली होगी उसकी जो लुक होगी बहुत ही अच्छी आएगी और फिनिशिंग भी अच्छे से आ जाएगी। आप चाहे तो यहाँ पे चोली की जो पट्टी है हमारी उस पर लेस भी लगा सकते हैं जो हमने ड्रेस में लगाई है, लेकिन ऊपर हम कान्हा जी को ज्वेलरी वगैरह पहनाते हैं तो इतना कोई ज़रूरी नहीं होता है। अब देखिए जो हमारी ये दोनों पट्टी हैं इस तरीके से हमें क्रॉस करते हुए इसको स्टिच कर देना है। आप देखना मार्केट की जितनी भी ड्रेस आती है हैवी ड्रेसेस, उसमें इसी तरीके की चोली होती है। इसको पहनाना बहुत ईजी होता है। और देखिए ऊपर से ये फोल्ड है तो इसमें से धागे वागे निकलने की भी टेंशन बिल्कुल नहीं रहती है। और देखिए इस तरीके से देखिए बाज़ार में इसको क्या करते हैं, अटैच कर देते हैं बिल्कुल इस तरीके से। आप चाहें तो इस तरीके से भी यहाँ पे सिलाई लगा सकते हैं, जहाँ पे नेफे की सिलाई आ रही है वहाँ पे भी लगा सकते हैं, या फिर आप टिश्यू रिबन ले लीजिए। ये देखिए टिश्यू रिबन ले लिया मैंने और टिश्यू रिबन लेने के बाद थोड़ी सी हमें इस तरीके से सिलाई लगानी है फोल्ड करते हुए। इतना फोल्ड किया और बीच में हमें देखिए टिश्यू रिबन से किनारे को लॉक करते हुए जो चोली की पट्टी है इस तरीके से हम सिंपली से स्टिच कर देंगे तो हमारी चोली की यहाँ पे फिनिशिंग भी हो जाएगी और आपको पहनाने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और आप चाहें तो यही पट्टी आप ड्रेस की चोली में, ड्रेस में भी लगा सकते हैं जैसे मैंने अभी आपको बताया, और इस तरीके से भी बना सकते हैं। तो देखिए हमारी यहाँ पे लगभग चोली बिल्कुल बन के रेडी हो गई है। अब आप इसे बड़े आराम से कान्हा जी को पहना सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से भी हम इसे पहना सकते हैं। आप चाहे तो बिना डोरी के भी ये चोली इसमें अटैच कर सकते हैं। दोनों ही तरीके से मैंने आपको बता दिया, जो भी आपको पसंद हो उस तरीके से कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे देखिए थोड़े से ये स्टोन ले लिए हैं, ये रेड कलर में। इसको हम कहीं कहीं इस तरीके से अपनी ड्रेस पे पेस्ट कर देंगे। आप ग्लू गन से पेस्ट कर लीजिए या फेविकोल से भी ये चिपक जाएंगे। बस फेविकोल से थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपको इसे सुखाने के लिए रखना पड़ेगा। और अगर आप ग्लूगन से चिपकाते हैं तो ये साथ के साथ चिपक जाएंगे। तो इस तरीके से हमें सर्कल में कहीं कहीं पे जितना आपका गैप रखना हो आपको, आप उतना इसको लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हमें देखिए स्टोन लगा देने हैं और इससे जो होगा हमारे ड्रेस का लुक फ्रेंड्स बहुत ही हाईलाइट सा हो जाएगा। और मैं यहाँ पे देखिए ये फ्लावर ले रही हूँ। ये फ्लावर आपको मार्केट में कम से कम तीस से पैंतीस रुपये का पर पीस पड़ेगा। इसीलिए अगर हम ये ड्रेस में लगाएंगे तो देखिए आप अपने आप ही हमारी ड्रेस कॉस्टली हो जाएगी। तो अगर आप मार्केट से ऐसी ड्रेस खरीदेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली मिलेगी। तो इसीलिए आप ये ड्रेस अपने घर पे भी बना सकते हैं और यकीन मानिए बहुत ही हैवी ड्रेस बनेगी, लुक भी बहुत खूबसूरत आएगा। इसे देखिए मैं इस तरीके से यहाँ पे लगा रही हूँ। टोटल पाँच छः फूलों में हमारा ये जो ड्रेस है वो पूरा कवर हो जाएगा। और आज की ड्रेस फ्रेंड्स हमने चार नंबर कान्हा जी के लिए बनाई है। चार नंबर कान्हा जी के लिए आठ से नौ इंच का आप डायमीटर ले सकते हैं। तो देखिए हमारी लगभग इस तरीके से हम ड्रेस को कंप्लीट कर लेंगे, बिल्कुल चिपका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा ये ड्रेस का फाइनल लुक हो जाएगा और आशा करती हूँ आपको ये ड्रेस बहुत ही अच्छी लगेगी। देखिए मैंने ये ड्रेस बिल्कुल कंप्लीट कर दिया है। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस बनाती रहती हूँ फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं ऐसी किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, जय माता की।